हाई एवरिवन वेल्कम बैग तो मैं चैनल इंडियन व्लॉगर संगीता चैनल में आप सब को स्वागत है यह बहुती इंटरस्टिंग वीडियो है इस वीडियो में क्लचर को प्रॉपरली कैसे टकिन करते हैं इसके बारे में वीडियो शेर्क करने वाली हूँ तो फ्रेंड् इससे पकटते हुए इस तरह का बड़ा वाला क्लचर जो होता है उसको नीटली ठकिन कर लीजिए इस तरीके से बाल में उस क्लचर को नीटली पकटके बचे हुए बालों को कोम कर लीजिए और एक बार यह देखें अपना पहला क्लचर हैड्स्टैल प्रेडी है अब आप अपने बालों को इस तरह से इस तरीके से लेते हुए नीटली अपने हाथों से पकड़ के इस तरीके का अप्लेचस्ट जो होता है उसको उपर से टकिन करते जीए इसे अज़्जस्ट कर लिजे बाद में अपने बालों को तोड़ा सही से खीच सकते हो ताकि वो अच्छे से साक्यूर हो जाता है ओक ख्लेचर को अपने हाथों से पकटके ऐसे आप बाद में कॉम कर सकते हो बहुती सुंदर दिखता है एक हेर्स कर तो स्ट्रेप कट जो होता है अपने हेर्स में उसको बहुती सुंदर दिखता है इस तरह का क्लेचर प्या लगा सकते हो अब हम बनारना अक्लिप्स जो होता है उस अक्लिप को कैसे टकिन करते हैं दिखाते हूं पहले अपने बालों को नीटली कुम करने के बाद ऐसे अपने पूरे बालों को अपने हाथों से होल्ड कर लीजिए बाद में इस तरह का जो क्लिप्स होता है उसको नीचे से लेके इस रख से से क्यूर कर दिजिए यह देखे बहुती सुंदर दिखता है सेक्यूर रहता है बहुत टाइम तक है सेक्यूर रहता है तो फ्रेंड्स यह हमारा फिफ्थ हेरस्टाइल है अपने बालंग को इस तरीके से पकड़ते हुए इस तरीके से पकड़के इस ट्राइब का क्लचस जो होता है इसको इसे से क्यों कर देजिए तो अब हमारा फिफ्थ हेरस्टाइल भी रड़ी है तो नेक्स्ट में इस तरीके सा जो क्लचस होता है उसको कैसे से क्यों करते हैं अपने पूरे बालों को इसे पकरती हुए इसे फ्रेंच ट्विस्ट करते जाए ऐसे ट्विस्ट करके उपर तक लेके जाए बाद में उस क्लचस को इंसर्ट कर दीजिए इन देखिया है बहुती सुंदर प्रेंच ट्विस्ट हैरस्टाइल रड़िया ये तो समर के लिए से बहुती सुटेबल हैरस्टाइल है। यह भी एक बन हैरस्टाल है तो फ्रेंड्स मेरे वीडियो केसे लगा आपको अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आई तो प्लीज मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजे शेर कीजे और मेरे चानल को सबस्क्राइब करना बिल्कुल मत बुलिएगा तो मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए कीप हुचिंग बाबाई